Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Maharashtra के मुख्यमंत्री uddhav thakrey सियासी चक्रव्यूह में घिरते जा रहे हैं। कोरोना संक्रमण के मसले को लेकर एक तरफ महाराष्ट्र में बढ़ते जा रहे हैं, तो वहीं uddhav thakrey को विधान परिषद का सदस्य मनोनीत करने के प्रस्ताव पर राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी खामोश हैं। uddhav thakrey को mlc मनोनीत करने के लिए महाराष्ट्र सरकार को प्रस्ताव भेजे करीब दो सप्ताह होने जा रहे हैं, लेकिन राज्यपाल ने अभी तक कोई फैसला नहीं लिया है। governor अगर सरकार की सिफारिश को अस्वीकार कर देते हैं तो uddhav thakrey के सामने क्या विकल्प होगा? uddhav thakrey ने अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार उन्नीस को मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी और उनके छः महीने में अट्ठाईस मई दो हज़ार बीस को पूरे हो रहे हैं। इसके बाद thakrey विधानमंडल के किसी भी सदन का सदस्य अभी तक नहीं है। महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम अजीत पवार ने छह अप्रैल को कैबिनेट की बैठक में सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित कर राज्यपाल को भेजा था। इसमें कहा गया था कि मौजूदा परिस्थिति में विधान परिषद के चुनाव नहीं हो सकते हैं। मुख्यमंत्री uddhav thakrey जो इस समय ना तो विधानसभा के कोई अध्यक्ष हैं और ना ही विधान परिषद के कोई सदस्य हैं, उन्हें राज्यपाल की ओर से नामित किए गए जाने वाले विधान परिषद की सीट के लिए मनोनीत किया जाए। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने मंत्रिमंडल की सिफारिश पर अभी तक कोई फैसला नहीं किया है। ऐसे में अगर अस्वीकार कर देते हैं तो uddhav thakrey के पास दो ही विकल्प होंगे। पहला, तीन मई को लॉकडाउन खत्म होने के तुरंत बाद चुनाव आयोग विधान परिषद की खाली पड़ी सीटों के लिए चुनाव का ऐलान करे और सत्ताईस मई से पहले चुनाव प्रक्रिया पूरी कर परिणाम घोषित करे ताकि मुख्यमंत्री निर्वाचित सदस्य के रूप में सदन के सदस्य बन सके। हालांकि कोरोना संकट के चलते चुनाव होना अभी मुश्किल लग रहा है। विधान परिषद के चुनाव न होने की स्थिति में uddhav thakrey को इस्तीफा देना होगा और फिर से दोबारा से शपथ लेनी होगी। हालांकि इस प्रक्रिया में एक बड़ा पेंच यह भी है कि मंत्रिमंडल की समस्त शक्तियां मुख्यमंत्री में निहित है। अगर मुख्यमंत्री पद अपने से इस्तीफा देते हैं तो समूचे मंत्रिमंडल को इस्तीफा देना पड़ेगा और फिर से सभी मंत्रियों को शपथ दिलानी पड़ेगी। इसके अलावा कोई तीसरा विकल्प अभी दिख नहीं रहा है, जिसकी वजह से महाराष्ट्र सरकार पर संकट के बादल मंडराते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि मुख्यमंत्री uddhav thakrey के इस्तीफा देने के बाद गेंद वापस राजभवन के पास चली जाएगी और राज्यपाल ही तय करेंगे कि वे कब शपथ दिलाएंगे। बहरहाल इस स्थिति को टालने के लिए राज्य सरकार की तरफ से भी कानूनी सलाह मशविरा किया जा रहा है। ऐसे में हो सकता है कि यदि राज्यपाल मंत्रिमंडल की सलाह को स्वीकार नहीं करते हैं तो सरकार की तरफ से राज्यपाल के फैसले को लेकर सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया जा सकता है। हालांकि अभी तक सरकार की ओर से कोई ऐसी बात सामने भी नहीं आई है। संविधान विशेषज्ञ सुभाष कश्यप कहते हैं कि मुख्यमंत्री पद या मंत्री पद की शपथ लेने के छह महीने के अंदर विधानमंडल का सदस्य होना जरूरी है। वहीं राज्यपाल द्वारा मनोनीत होने वाले mlc सदस्यों के नामे की सिफारिश राज्य सरकार ही करती है। इसके बावजूद राज्यपालों का यह आग्रह रहता है कि जिन नामों को सिफारिश राज्य सरकार कर रही है वे गैर राजनीतिक हो।
राज्यपाल कोटे की सीटों पर खेल, कला, विज्ञान, शिक्षा, साहित्य आदि क्षेत्रों में आने वाले विद्वानों को ही मनोनीत किया जाता है। ऐसे में uddhav thakrey को सरकार किस क्षेत्र के तहत विधान परिषद में भेज रही है, इसे देखना होगा। यह राज्यपाल के ऊपर निर्भर करेगा कि सरकार के अनुरोध को माने या नहीं। दो हज़ार पंद्रह में उत्तर प्रदेश की तत्कालीन अखिलेश सरकार ने राज्यपाल कोटे से एम एल सी के लिए नामित सीट पर नौ उम्मीदवारों के नामों की सिफारिश की थी, लेकिन तत्कालीन governor राम नाईक के चार नामों पर अनुमोदन कर दिया गया था। बाकी पाँच नाम वापस भेज दिए गए थे, जिसके बाद अखिलेश ने दोबारा से उनकी जगह दूसरे नाम भेजे थे, जिस पर governor ने सहमति बनाई थी। न्यूज़ रूम से news live की report।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.